शाउमी ने भारत में अपनी नई रेड्मी वाई सीरीज को पेश किया है कैजस 360 को शाउमी रेड्मी वाई वाई वन हैंडसेट मिल चुका है इस फोन का रेटल बॉक्स दिखने में कुछ ऐसा है आई याव इस फोन को अनबॉक्स करते हैं तो कुछ ऐसा दिखता है शाउमी रेड्मी वाई वन आगे वाला पैनल सफेज रंग का है और पिछला हैसा गोल्ड कलर का पिछला हैसा मेटल का होने का हिसास देता है किनारे पर पाउर और वल्यूम बटन है अब इस फोन को स्विच आउन करते हैं तब तक देखते हैं कि बॉक्स के अंदर क्या कुछ है आपको एक माईक्रो यूसबी केवल मिलेगा एक सेमेजक्टर टूल है और एक एडप्टर है चार्जिंग के लिए बॉक्स में कोई हेड़फोन नहीं है शाउमी रेड्मी वाईवन में स्नैप ड्रेगन 435 प्रोसेसर का इस्तमाल हुआ है रैम और स्टोरेज पर अधारे दो विरियंट है तीन जीवी रैम के साथ 32 जीवी स्टोरेज और 4 जीवी रैम के साथ 14 जीवी स्टोरेज यह फोन मी यूआई 9 पर चलता है अब इस फोन को तेजी से सेट अप करते हैं तो यह है रेड्मी वाईवन पर मी यूआई 9 की पहली जलग नया थीम पहले से अक्टिव है मी यूआई 9 के साथ शाउमी ने नया पेज भी पेश किया है जहाँ पर आप अपने सभी नोट्स और अनजानकारियों को देख पाएंगे फ्रेंट पैनल पे 5.5 इंच का एच्डी डिस्पले है इस पर कॉर्निंग गोरिला ग्लास की प्रोटेक्शन है एक 16 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरा है और साथ में सेलफी फ्लैश भी साफ है कि फोन को सेलफी के दिवानों के लिए बनाया गया है डिस्पले के नीचे कैपसिटिव टच बटन है पिछले हिस्से के किनारे पे 13 मेगा पिक्सल का सेंसर है और साथ में सिंगल LED फ्लैश भी रियर के मद्द में फिंगर प्रिंट सेंसर है नीचल हिस्से पे आपको Micro USB पोर्ट मिलेगा और इसके दोनों तरफ स्पीकर ग्रिल है टॉप पर 3.5 mm हेड़फोन जैक है और इंफ्राड़ेट ब्लास्टर भी आईए अब सिंप्रे को बाहर निकाल कर देखते हैं कि शौमी ने इस फोन में कौन सा सेटप दिया है आपको दो नैनो सिंप के स्लोट मिलेंगे कम्पनी ने इस बार Micro SD कार्ड के लिए अलग स्लोट दिया है यानि आपको दूसरे सिंप कार्ड और Micro SD कार्ड में से एक को नहीं चुनना पड़ेगा तो यह था शौमी रेड्मी Y1 का फर्स लोग हम जल्दी इसके रिव्यो के साथ आएंगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो नीचे देगे लाइक बटन को क्लिक करें टेकलोजी की दुनिया के और वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले हिंदी मिले टेस्टेकन्यूस पादने के लिएचाई.gadgets360.com पर लॉग इन करें